Next question, next question says, 2008 का सवाल है। It says a thin conducting ring of radius R is given a charge plus Q. The electric field at the center O of the ring due to the charge on the part A K B of the ring is E. हमारा सवाल ये है कि electric field at the center due to the charge on the part A C D B will be, ये क्या होएगा? हमारे ऑप्शन है electric field be along K O, या फिर थ्री ई अलोंग ओ के, या फिर थ्री ई अलोंग के ओ, या फिर ई अलोंग ओ के। राइट, सो बहुत सिंपल सवाल है, बेसिक्स यहाँ पे अपने क्लियर होने चाहिए। सो ये हमारा एक थिन सर्कुलर रिंग है और इस रिंग पे हमने जो न, इसको नंबर किया हुआ है वो है ए बी सी और डी, राइट। और ये वाला पार्ट हम, ये अपना ओरिजिन ए है, इस वाले पार्ट को हमने के क्या दिया, यहाँ पे कहीं के पार्ट है। और अब हमें ये बताना है कि अगर इसकी नेट electric field हमें पता है सेंटर पे इसकी वजह से ज़ीरो होएगी, हमें बताना है कि ए डी सी बी ये जो पार्ट है इसकी वजह से electric field कहाँ होएगी। नाउ अगर इन चारों को हम अलग-अलग मान लीजिए थोड़ी देर के लिए छोटा-छोटा कट लगा के अगर हम इन चारों को अलग-अलग क्वाड्रेंगल या अलग-अलग क्वार्टर रिंग्स का कंसिडर करें तो इसकी वजह से इसके ऊपर अगर चार्ज हो गया क्यू बाय फोर, इसकी वजह से हो गया चार्ज क्यू बाय फोर, यहाँ पे चार्ज क्यू बाय फोर, यहाँ पे charge Q by four, because charge हमने क्यू दिया था, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। अ, इसकी वजह से electric field आपकी इस डायरेक्शन में होनी है, इसकी वजह से electric field इस डायरेक्शन में होगी और ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल करेंगे, राइट। इस वाले की electric field इस डायरेक्शन में होगी और इसकी electric field इस डायरेक्शन में होगी। नाउ अब हमें इसकी वजह से बात करनी है, अगर नेट electric field इसकी वजह से कहाँ होएगी, so this will be our answer. इसकी वजह से electric field ई, जो इन दोनों की तो कैंसिल हो गई, इसकी वजह से electric field ई है और वो उसकी डायरेक्शन O से K की तरफ होएगी। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number D would be the right answer. Although इसकी कैलकुलेशन करना बहुत आसान है, डायरेक्ट इसमें हम फॉर्मूला लगा सकते हैं, लेकिन इस सवाल में ज़रूरत नहीं थी इसलिए हमने नहीं किया। वैसे आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, right. So based on this option number D would be the right answer.